नमस्कार एवरीवन, मेरे channel Shivanga the way of grace में आप सभी का स्वागत है। शिव से जुड़ना बहुत सारे लोगों की चाहत है, हजारों करोड़ों लोगों की चाहत है जुड़ना। और शिव नाम सुनते ही लोगों के अंदर कुछ कुछ होता है। भारतवर्ष में मैं बहुत सारे भारतवर्ष क्या है, बहुत सारे बाहर विदेशी लोगों को भी मैंने मैंने सुना है, देखा है जो शिव से जुड़ना चाहते हैं। और rudraksh नाम की जो चीज़ है हर जगह अवेलेबल है, तो लोग rudraksh पहन के अपने आप को कुछ ऐसा समझते हैं कि हम शिव से जुड़ रहे हैं कुछ इस तरीके से, क्योंकि एक ऐसी चीज़ है जो शिव से डायरेक्टली आई है और उसको लोग धारण करते हैं। सो, आज का जो टॉपिक है rudraksh के ऊपर रहेगा कि rudraksh कितने तरीके के होते हैं, किस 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 को rudraksh पहनना चाहिए, किसको नहीं पहनना चाहिए, कहाँ से rudraksh लेना चाहिए, कहाँ से नहीं लेना चाहिए। सो, सारी बातें आज हम इस वीडियो में कवर करने की कोशिश करूंगा। अगर इसमें सारी बातें कवर नहीं हुई तो दूसरी वीडियो कंटिन्यू कंटिन्यूएशन में बनानी पड़ेगी इसके। तो चलते हैं। सो rudraksh के बारे में मुझे लगता है कि वैसे सबको मालूम होगी rudraksh होते क्या है। ये कहा जाता है कि शिव जब ध्यान में मग्न थे तो उनकी आंखों से खुशी के या टीयर्स ऑफ आनंद के आंसू धरती पर गिरे और जहां जहां वो गिरे वहां पर एक अलग तरीके के पेड़ हो गए, जिनमें से एक जो फल निकलता है वो rudraksh कहलाता है, क्योंकि रुद्र के अश्रु जब धरती पे गिरे तो ये rudraksh का पेड़ की उत्पत्ति हुई। और इस rudraksh के पेड़ का जो फल होता है, जो जनरली हर किसी को मालूम है, ये इसकी अलग तरीके की वाइब्रेशंस होती है और जब आप इसे पहनते हैं तो इसे पहनकर बहुत सारे फायदे होते हैं। लेकिन आज की डेट में अगर आप देखोगे तो आपने सुना होगा कि बहुत सारे डॉक्टर्स rudraksh प्रिस्क्राइब करते हैं कि आप rudraksh पहनो, क्योंकि उन्हें लगता है कि rudraksh पहन के केवल ब्लड प्रेशर जो है कंट्रोल होता है या ब्लड प्रेशर डिक्रीज होता है। लेकिन rudraksh के अनेकों फायदे हैं और कोशिश करूंगा कि इस वीडियो में मैं सारे फायदे गिना पाऊँ। और लास्ट तक देखिएगा ये वीडियो। मैं बचपन से हम ब्राह्मण फैमिली में पैदा हुए हैं और मैं कई पंडितों को देखता हूँ जिन्होंने हाथ में भी rudraksh पहना हुआ है और उनको किसी को नहीं मालूम कि किस तरीके से rudraksh पहनना चाहिए और rudraksh के सही में फायदे क्या हैं, किसी को नहीं मालूम, और किस तरीके से rudraksh पहना जा, पहना जाना चाहिए किसी को इन द सेंस मतलब मैंने मैंने किसी से नहीं, मेरे को मैंने जितने भी लोग आज तक देखे मुझे कहीं से कुछ मालूम नहीं पड़ा, केवल और केवल sadhguru जिन्होंने ये सारी चीज़ें हमारे सामने लेकर आए। क्योंकि इंडियन कल्चर अगर आपको जानना है तो sadhguru के अलावा मेरे ख्याल से दूसरा कोई व्यक्ति है नहीं। सो, जो लोग जानना चाहते हैं वो आखिरी तक ये वीडियो देखें। बहुत सारी बहुत सारे टॉपिक कवर होने वाले हैं। पहला टॉपिक है, पहले कंटेंट्स के अंदर पहला है कि what you must know about rudraksh. आप rudraksh के बारे में आपको जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो क्या है। Rudraksh क्या है ये मैं पहले ही बता चुका हूँ। शिव के अश्रु जब धरा पर गिरे थे। What are the benefits of wearing a rudraksh? Rudraksh पहनने के क्या क्या फायदे हैं? अनेकों फायदों में से सबसे पहला फायदा, rudraksh आपने देखा होगा जनरली साधक जो होते हैं वो पहनते हैं, क्योंकि जिस समय आप rudraksh पहनते हो, rudraksh के इस धरा पर जितनी भी चीजें हैं वो हर कोई वाइब्रेट हो रही है, यानी उससे तरंगे निकल रही है। हर किसी हर किसी वस्तु से एक प्रकार की तरंगे निकलती है और rudraksh एक ऐसा ऐसा बीज है, एक ऐसा फल है जिसमें से जो तरंगे निकलती है वो आपके इर्द गिर्द एक, एक शक्ति का घेरा बनाती है, जो बाहरी जो एनर्जीज है उनसे आपकी सुरक्षा करती है। और भारतवर्ष के अंदर इसको इसको बहुत सावधानी से पहना जाता था। ये नहीं कि आपको नीचे गिरा हुआ rudraksh मिला और आपने उसको एक गहने की तरह पहन लिया, बिल्कुल नहीं। इसको एक पर्टिकुलर तरीके से पहना जाता था और इसके अने, अनेकों फायदे हैं। अगर आपको आपके गुरु आपको ये rudraksh दे रहे हैं तो वो ये चाहते हैं कि आप अपनी साधना में आगे बढ़े, तो उस हिसाब से वो उसको एनर्जाइज करके या कॉन्सेक्रेट करके या प्राण प्रतिष्ठित करके आपको देंगे। ऐसे अनेकों फायदे हैं जो लोगों को, जैसे कि आपके इर्द गिर्द एक एनर्जी का घेरा बन गया, एक शक्ति का घेरा बन गया, जो बाहरी शक्तियों से आपके ऊपर होने वाले जो प्रभाव है उनको कम करता है। सबसे बड़ा फायदा अगर मैं कहूँ कि अगर कोई आपके ऊपर ब्लैक मैजिक या काला जादू करना चाहता है तो अगर आपने rudraksh पहना है तो आपके ऊपर वो काला जादू नहीं कर सकता। और rudraksh के और भी बहुत सारे फायदे हैं। अगर आप rudraksh किसी चीज़ के ऊपर ऐसे रखोगे, ऐसे पकड़ के रखोगे, अगर वो घड़ी की दिशा में घूमता है तो इसका मतलब वो जो वस्तु है उससे पॉजिटिव एनर्जी आ रही है। और अगर वो काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमे, यानी घड़ी की उल्टी डायरेक्शन में घूमे, तो उसमें नेगेटिव एनर्जी है। तो जो योगी, जो लोग साधना करते थे भारतवर्ष के अंदर, उनको ये कहा जाता ये कहा जाता था कि आप ज़्यादा समय एक जगह नहीं रुकेंगे, तो वो हर समय हर अलग-अलग थोड़े-थोड़े समय के बाद अलग-अलग जगह जाते रहते थे। तो इसीलिए वो ये चाहते थे कि उनके इर्द गिर्द एक ऐसा एनर्जी का घेरा बना रहे कि बाहरी शक्तियों से उन्हें कोई परेशानी ना हो। सो इसीलिए rudraksh पहनाया जाता था। जिन लोगों को जिन लोगों को सोने में दिक्कत होती है या कहीं बाहर गए उन्हें नींद नहीं आती, अचानक से किसी की बुरी नजर लग गई या ऐसी कई चीजें जो बाहरी शक्तियों की वजह से आपके जीवन पर प्रभाव पड़ता है, वो rudraksh पहनने से सब खत्म हो जाएगा। वैसे नापतोल टीवी वगैरह पे आपने देखा होगा एक न-, नजर सुरक्षा कवच नामक एक चीज आती थी, वो बहुत सारे लोगों ने अपने घरों में लगाया था। Rudraksh के बारे में ये क्वालिटी किसी को नहीं मालूम थी। लोगों को लगता है कि rudraksh शिव को रिप्रेजेंट कर रहा है और कुछ नहीं। बिल्कुल हजारों फायदे हैं rudraksh के, जिनमें से मैंने तीन या चार फायदे आपको गिना दिए।
इसके बाद कि कौन rudraksh पहन सकता है, हर कोई rudraksh पहन सकता है, हर कोई rudraksh पहन सकता है। अब किस किस को कौन कौन सा rudraksh पहनना है उसके बारे में मैं आगे बताऊंगा। उससे पहले ये देखना है कि how to choose the bead bead size of a Panchmukhi mala. जो पंचमुखी rudraksh की माला होती है वो पाँच एम एम से लेकर आठ एम एम के rudraksh होते हैं, छोटे से लेकर बड़े तक होते हैं। तो आपको कौन सी पहननी चाहिए, और अगर जो जिन जिस rudraksh के छोटे छोटे बीज होते हैं क्या वो ज़्यादा फायदेमंद होती है, जिसके बड़े rudraksh बड़े बीज होते हैं वो फायदेमंद होती है। हर rudraksh अगर ऑथेंटिक rudraksh है तो हर किसी के फायदे एक जैसे हैं। अगर आप पंचमुखी माला की बात करोगे तो पंचमुखी में चाहे आप पाँच एम एम का rudraksh लो चाहे आठ एम एम का rudraksh लो, सबके फायदे एक जैसे हैं। आपकी मर्जी, आप मोटा पहनना चाहते हो या पतला पहनना चाहते हो। अब आता है कि rudraksh, अलग-अलग rudraksh के क्या-क्या फायदे हैं। तो डायरेक्टली चलते हैं उस स्लाइड पर जहां पर मैंने पहले तो ये देख लेते थे rudraksh कितने तरीके के आते हैं, पंचमुखी, द्विमुखी, षणमुखी और गौरी शंकर। एक एक के बारे में बात करते हैं। पंचमुखी माला है जो किसी के द्वारा भी पहनी जा सकती है, लेकिन वो चौदह साल से ऊपर होना चाहिए। चौदह साल से छोटे बच्चों को आप पंचमुखी माला नहीं पहनाएंगे। और इससे क्या होता है कि आपके इर्द गिर्द एक अगर अच्छा एनर्जी का घेरा होगा तो आपकी ग्रोथ बहुत अच्छे से होगी। जैसे एक पौधे को आप अच्छा वातावरण देंगे तो वो पौधा अच्छे से खिलेगा और उसमें से फल हो या फूल हो बहुत अच्छे तरीके से आएंगे। इसी प्रकार मनुष्य को भी अगर फलना फूलना है तो वो उसको उसके लिए आपको एक एनर्जी का घेरा उसके इर्द गिर्द अगर आप बना दोगे तो वो अच्छे से बाहरी शक्तियां बाहरी शक्तियों का प्रभाव उसके ऊपर नहीं होगा। द्विमुखी rudraksh, द्विमुखी rudraksh जो है वो शादीशुदा लोगों के लिए होता है और ये rudraksh जो है दोनों लोगों को पहनना है, महिलाओं को भी और पुरुष की भी। जो भी शादीशुदा है, जो जोड़ा है, वो लोग महिला भी पहनेगी और पुरुष भी पहनेगा। और दूसरी बात यह है कि आपको कभी भी अगर rudraksh लेना है तो ऐसी जगह से लें जहां से आपको उसके ऑथेंटिक होने का पूरा पूरा भरोसा हो कि rudraksh जहां से मिल रहा है वो सही rudraksh मिलेगा, गलत नहीं मिलेगा। आखिरी में आपको बताऊंगा कि rudraksh कहाँ से आपको लेना चाहिए और rudraksh के rudraksh के बदले लोग भद्राक्ष भी देते हैं, वो बिल्कुल नहीं पहनना चाहिए। उसके बारे में भी हम आगे चल के बात करेंगे। फिर षणमुखी rudraksh होता है, मतलब जिसके छह जिसमें छह फेस होंगे, वो चौदह साल से छोटे बच्चों के पहनाया जा सकता है और उनकी मानसिक और शारीरिक सारी शारीरिक विकास के लिए आप षणमुखी rudraksh छोटे चौदह साल से छोटे बच्चों को पहना सकते हैं, जिन बच्चों को जल्दी नजर लगती है।
उन बच्चों को जनरली अगर आप ये पहनाओगे तो उन्हें नज़र नहीं लगेगी। इसके बाद है गौरी शंकर, गौरी शंकर rudraksh. जो गौरी शंकर rudraksh होता है वो ऐसा लगता है कि दो rudraksh एक साथ मिला दिए गए हो और इसी के तरीके से आपको ऐसा लगेगा कि वो दोनों जुड़े हुए हैं एक तरीके से। ये किसी के द्वारा भी पहना जा सकता है जो चौदह साल से ऊपर का हो। और इसके फायदा क्या है, ये मतलब आपको धन, अगर मैं ऐसा कहूँ कि प्रॉस्पेरिटी यानी जिसको लोग कहते हैं कि धन दौलत या इस तरीके से धन दौलत या ऐश्वर्या या कुछ और चीज़ें जिनको लोग वेल बीइंग समझते हैं अपनी, उसमें ये फायदेमंद होता है। इसके साथ साथ जो ईड़ा और पिंगला नाड़ी होती है उसको बैलेंस करने के लिए ये बहुत बढ़िया चीज़ है। और साथ ही साथ जो हमारे शरीर के अंदर सातों चक्र है, इस इस rudraksh के rudraksh के बीच में ये क्षमता होती है कि वो उन एनर्जी सेंटर्स यानी चक्र को एक्टिवेट करता है। पर ये धीरे धीरे करता है, ऐसा नहीं है कि आपने आज पहना और आपके एनर्जी सेंटर एक्टिवेट हो गए और आपकी कुंडलिनी जागृत हो गई, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और हर इंसान जो पहनेगा उसके ऊपर, हर इंसान के ऊपर अलग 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 आपको इसके आ, इसके फायदे देखने को मिल सकते हैं, इसका असर देखने को मिलेगा, अलग अलग व्यक्ति पर अलग अलग असर देखने को मिलेगा। सो और जो गौरी शंकर rudraksh है वो जो rudraksh माला है उस पर डायरेक्टली भी पहना जा सकता है, उसी पर पहना जा सकता है। इसके बारे में मैं आगे चल के वीडियो में आपको बताऊंगा। और कहीं से भी मुंह उठा के कोई भी rudraksh नहीं पहनना है। एक और rudraksh होता है जिसको बोलते हैं एक एक मुखी rudraksh. वो rudraksh केवल और केवल उन लोगों उन लोगों के लिए होता है जो वैरागी बनना चाहते हैं, जो लोग घर में फैमिली में रहते हैं या सोशल लाइफ जिनकी है, वो लोग कभी भी एक मुखी rudraksh नहीं पहनेंगे। ये बात ये बातें आपने ध्यान रखनी है। और अगर आपको लोग पहनना ही है rudraksh तो sadhguru के द्वारा दिया जा दिया जा रहा है फ्री में rudraksh, आप वो पहने, उसके अलावा किसी कोई और पहनने की आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। फिर आगे चल के देखते हैं कि how to condition a new rudraksh. मान लो आपने rudraksh खरीदा तो ऐसे ही मुंह उठा के नहीं पहनना है। Rudraksh को पहनने से पहले आपको उसको एक तरीके से, पर्टिकुलर तरीके से उसको उसको रखना है, उसके बाद उसको आपने ग्रहण करना है। जैसे आप आपने कोई कभी नग नग पहना हो तो उस नग को पहनने से पहले भी उसे कहा जाता है या तो दूध में रखो या गंगा जल में भिगा के रखो। इसी तरीके से जो rudraksh है उसको कंडीशन किया जाता है। कंडीशन करने के लिए आपने क्या करना है, चौबीस घंटे में उसको घी में भिगा के रखेंगे पहले, और फिर चौबीस घंटे के बाद उसको दूध में भिगाएंगे। फुल क्रीम दूध होना चाहिए, और उसके बाद उसको पानी से धोकर आप पहन सकते हैं। यह इसलिए करा जाता है कि जो rudraksh है वो।
समय समय पर आ, उसके जो rudraksh है उसको ल्यूब्रिकेशन दिया जाता है। अगर आप किसी चीज को लुब्रिकेशन नहीं दोगे, rudraksh को जैसे आपने लुब्रिकेशन नहीं दिया तो होगा क्या, rudraksh जो है वो क्रैक हो जाएगा। जैसे हम शिवलिंग पे भी दूध या घी चढ़ाते हैं, उसका एक ही मकसद है कि जो शिवलिंग है वो इस एक ऐसे पत्थर का बना होता है जिसको तेल या घी या इन चीज़ों की जरूरत होती है। अगर आप उस पर तेल या घी नहीं डालोगे तो उसके अंदर से जनरेट होने वाली हीट की वजह से वो पत्थर टूटेगा। इसी प्रकार से rudraksh में भी हर समय वाइब्रेशन निकलती रहती है, एनर्जी निकलती रहती है, तो rudraksh के क्रैक होने के चांसेस होते हैं, इसीलिए उसको घी और दूध में भिगा कर रखा जाता है। ये एक तरीके से लुब्रिकेंट का काम करता है, ठीक है। और बाकी जितने भी तरीके के rudraksh आपको, आपको मिलेंगे, आप उन rudraksh, rudraksh को ग्रहण करने से पहले, ग्रहण करने से पहले उनको इसी पर, इसी प्रकार से कंडीशनिंग करेंगे और हर छह महीने के बाद इन rudraksh को आपको कंडीशन करना होता है। छह महीने जैसे आपने पहन लिया, उसके बाद फिर से एक बार उसको दूध में चौबीस, आ, पहले घी में चौबीस घंटे भिगाए, उसके बाद दूध में चौबीस घंटे भिगाए, उसके बाद धोकर पहन ले कपड़ा, कपड़े से साफ करने के बाद। और एक चीज़ और बता दूं कि जब आप, आ, किसी भी rudraksh को कंडीशन कर रहे होंगे तो मेटल की, आ, इस, आ, किसी भी मेटल के बर्तन में उसको कंडीशन नहीं करना है। आप कांच में, कांच के बर्तन में रख सकते हैं, प्लास्टिक के बर्तन, बर्तन में रख सकते हैं, लेकिन कभी भी मेटल के बर्तन में नहीं रखना है। जिस rudraksh को कभी भी किसी मेटल की सरफेस पे टच नहीं करना है, क्योंकि मेटल की सरफेस पे जैसे ही आप टच करोगे तो मेटल, मेटल से rudraksh की एनर्जी कंडक्ट हो जाएगी और rudraksh की एनर्जीज खत्म हो जाएगी। इसीलिए कभी भी आप rudraksh को मेटल की सरफेसेस पर नहीं रखते हो। सो ये वीडियो को मैं यहीं पर ख़त्म करूंगा क्योंकि पंद्रह मिनट से ज़्यादा की वीडियो नहीं होगी। बाकी चीज़ें मैं आने वाली जितने भी और को और चीज़ें वो बताऊंगा आने वाली वीडियोस में। बहुत सारे मिथ हैं rudraksh को लेकर लोगों के दिमाग में, इनके ऊपर भी वीडियो बनेगी। और तीसरा, कंडीशन और मेंटेन किस मेंटेनेंस किस तरीके से होनी चाहिए, इसके बारे में बात करेंगे। शायद तीन या चार वीडियोस लग जाए, पर इससे डिटेल्ड वीडियोस आपको और इससे डिटेल्ड जानकारी आपको कहीं नहीं मिलेगी। तो प्लीज़ प्लीज़ स्टे ट्यून्ड। अगर यहाँ दी गई जानकारी आपको यूजफुल लग रही है तो बाकी लोगों तक भी पहुँचाएं और सब्सक्राइब ज़रूर करें। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।